निन्यानबे रुपये का आप रिचार्ज करेंगे तो आपके सिम से ये मैसेज चला जाएगा। जैसे ही आप ये मैसेज भेजेंगे तैसे ही आपके फ़ोन में यूपीसी कोड आएगा। आपको अपना यूपीसी कोड और आपको अपना आधार कार्ड और साथ में जिसका आधार कार्ड है वो खुद जाएँगे अपने नज़दीकी नज़दीकी जो जियो का रिटेलर है वो या जियो का स्टोर है या जियो का जहाँ पे शॉप होता है वहाँ पे जाएँगे। आपको ये तीनों चीज़ दिखाना है, यूपीसी कोड, अपना मोबाइल नंबर बताना है और आपको अपना आधार कार्ड दिखाना है। आपका सिम वहाँ पे पोर्ट कर दिया जाएगा। आपसे दुकानदार पचास रुपये का चार्ज कर सकता है, लेकिन अगर आप जियो शॉप या जियो सेंटर में जाएँगे तो वहाँ पे आपका सिम फ्री में पोर्ट कर, कर दिया जाएगा और साथ में एक महीने का आपको रिचार्ज भी दिया जाएगा। जब आप जिस दिन से आप सिम पोर्ट करेंगे उसके ठीक तीन से पाँच दिन के अंदर आपका सिम आपका ये एयरटेल का बंद होगा और जैसे ही आपका सिम बंद होगा वैसे ही आप अपना जियो का सिम जो नया सिम आपको एक दिया जाएगा पोर्ट करते समय वो सिम आप लगाएँगे तो आपका एयर एयरटेल से जियो में वो नंबर चालू हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी एयरटेल की सिम को जियो में बड़ी आसानी से आप पोर्ट करवा।